महादेव की तीसरी आंख खुलने से पूरी प्रिक्वी का नाश हो सकता है ये हम सभी को पता है लेकिन महादेव की ये तीसरी आंख आई कहां से थी और क्यों बनी थी ये तो हमें शायद पता ही नहीं है और इसी के बारे मैं मैं आज आपको बताने वाली हूं बट उससे पहल हिमाले परवत बेठके तभि देवी देवताओं रिश本ियों और ज्यानियों के साथ बैठक कर रहे थे तब घ करती हैं। और उन्हीं आखें बंद कर देती हैं जैसे ही महादेव की आखें बंद होती हैं वैसे ही पूरी पिर्थवी में अंधकार हो जाता है पिर्थवी में रहने वाले प्राणियों में आहाकार मत जाता है और जब यह चीज होती है तो तब ही महादेव अपने मस्तक पर एक आख के आकार की प्रकाश किरन प्रकट करते हैं जिससे पूरे संसार में उजाला आ जाता है इस चीज़ को देखकर मापारवती हाँ देश से इस चीज़ का कारण पूछती है तब महादेव उनको बताते हैं कि मेरी आखें जगत की पालन हार है ऐसे में यदि वे बंध हो जाएं तो संपूर्ण सिष्टी का विनाश हो सकता है और यही कारण है कि भगवान शिव ने पूरी दुन्या की रक्षा के लिए अपनी पीसरी आख प्रकट की थी जिससे पूरे संसार को जोश्नी मिली थी और जीवनदान भी बिला था लेकिन अगर यही आँख खुल जाए तो यह पिठ्वी का नाश कर सकती है और वो तभी होगा जब महादेश को बहुत ही भयानक गुसा आएगा